nihang singh ਗੁਰੂ ਦੀ ਲਾਡਲੀ ਫੌਜ, ਇਹ ਆਏ ਕਿੱਥੋਂ ਆ nihang singh? ਕੌਣ ਆ nihang singh? ਖੈਰ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਤੇ nihang singh ਬੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੇਵਰਟ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਣਾ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ। ਖੈਰ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
मौत पर जीत पाने वाले कौन हैं ये nihang? नीले रंग के कपड़े, बड़ी बड़ी पगड़ियां, शानदार युद्ध कला और घोड़े की सवारी, ये पहचान है निहंग सिखों की। सिख धर्म में nihang को बहुत ही आदर और सम्मान की नजरों से देखा जाता है। सिख धर्म से जुड़े लोग निहंग सिखों के बारे में अच्छे से जानते हैं, लेकिन अन्य धर्म के लोगों के मन में nihang को लेकर कई तरह के सवाल उठते हैं, क्योंकि ये पिछले कुछ सालों से लगातार सुर्खियों में रहे हैं। तो चलिए आज आपको इस वीडियो के जरिए बताते हैं nihang sikh होते कौन हैं और इस मॉडर्न जमाने में भी ये तलवारें लेकर क्यों घूमते हैं, कैसे सिख पंथ की नींव पड़ी और इनका इतिहास क्या है, और सबसे अहम बात कि ये आम सिखों से कैसे अलग हैं। दोस्तों, आज के समय में जो nihang देखे जाते हैं उनकी शुरुआत सिखों के दसवें गुरु माने जाने वाले guru gobind singh के समय में हुई थी। सिख धर्म की स्थापना पंद्रहवीं शताब्दी में मध्यकालीन भारत के पंजाब क्षेत्र में हुई थी। इसकी स्थापना के समय पंजाब सांस्कृतिक रूप से समृद्ध मुगल साम्राज्य द्वारा शासित था। सिख धर्म प्रचलित हिंदू और मुस्लिम दोनों शिक्षाओं के प्रतिवाद के रूप में आगे बढ़ा, लेकिन सिखों और अकबर के उत्तराधिकारी जहांगीर के बीच संबंध बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे, जिसकी वजह से पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव जी ने ग्रंथ में मुस्लिम और हिंदू शिक्षाओं के संदर्भ को हटाने से इनकार कर दिया। तब उन्हें मुगलों द्वारा बुलाया गया और उन्हें मार डाला। इस घटना को सिख इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ के रूप में देखा जाता है। गुरु अर्जुन देव जी के पुत्र गुरु हरगोबिंद जी ने सिखों के सैन्यीकरण को देखा और गुरु हरगोबिंद जी ने लोगों की रक्षा के लिए एक रक्षात्मक सेना का निर्माण किया। उन्होंने पहले संत सिपाही सैनिकों की धारणा के माध्यम से कृपाण के विचार की अवधारणा की, जिसका मतलब एक सिख के अंदर संत और सिपाही दोनों के गुण होने बहुत जरूरी हैं। संत से मतलब है कृपा करना और सिपाही से मतलब है आन बान और शान की रक्षा करना। मुगलों के आक्रमण को देखते हुए सिखों के छठवें गुरु गुरु हरगोबिंद singh ने सिख पंथ में सैन्य शिक्षा को बढ़ावा देते हुए अकालियों की फौज तैयार की थी। खुद गुरु हरगोबिंद singh बहुत बड़े योद्धा थे। बावन लड़ाकों की फौज हमेशा उनके साथ रहती थी। कहानी चलती है कि guru gobind singh के चार बेटे थे, अजीत singh, जुझार singh, जोरावर singh और फतेह singh। फतेह singh सबसे छोटे बेटे थे। माना जाता है कि एक बार तीनों बड़े भाई आपस में युद्ध का अभ्यास कर रहे थे। इसी दौरान फतेह singh भी वहां पहुंचे और युद्ध कला सीखने की इच्छा जताई। इस पर बड़े भाइयों ने उनसे कहा कि अभी आप बहुत छोटे हैं और जब बड़े हो जाओगे तब ये सीख लेना। कहा जाता है कि अपने तीनों बड़े भाइयों की इस बात पर फतेह singh नाराज हो गए और वो घर के अंदर गए और नीले रंग का लिबास पहना, सिर पर एक बड़ी सी पगड़ी बांधी और हाथों में तलवार और भाला लेकर पहुंच गए। उन्होंने अपने भाइयों से कहा कि अब वो लंबाई में तीनों के बराबर हो गए हैं, गुरु गोबिंद सिंह ये सब देख रहे थे। फतेह सिंह की बहादुरी से वो प्रभावित हुए और तब जाकर चारों भाइयों को उन्होंने युद्ध कला सिखाई। मान्यता है कि फतेह सिंह ने अपने बड़े भाइयों की बराबरी करने के लिए जो चोला पहना था वही आज के nihang sikh पहनते हैं। फतेह सिंह ने जो हथियार उठाया था आज भी nihang sikh उसी हथियार के साथ दिखते हैं। nihang sikh हमेशा नीले रंग के कपड़ों में रहते हैं। इनके साथ बड़ा भाला या तलवार होती है। वो हमेशा नीली पगड़ी बांधे रहते हैं। साथ ही पगड़ी पर भी चांद तारा लगा होता है। हाथ में कड़ा पहनते हैं और कमर पर कटार बांध कर रखते हैं। कई सिख ढाल भी रखते हैं। उनका योद्धाओं के जैसा पहनावा होता है। आपको बता दें कि nihang शब्द फारसी से आया है, जिसका मतलब होता है मगरमच्छ। ये नाम मुगलों ने सिख लड़ाकों को दिया था, क्योंकि जिस तरह पानी में मगरमच्छ का कोई मुकाबला नहीं होता, वैसे ही लड़ाई के मैदान में निहंगों का सामना करना बेहद मुश्किल था। निहंगों की अपनी खास बोली होती है, जिसके पीछे एक दिलचस्प किस्सा है। दरअसल गुरु गोबिंद सिंह की फौज मुगलों पर आक्रमण के लिए योजना बनाती थी, लेकिन कहीं ना कहीं से योजना लीक हो जाती थी। इस वजह से उनकी फौज हार जाती। इसका तोड़ निकालने के लिए निहंग सिखों ने अपनी नई वोकेबुलरी तैयार की। इनमें करीब 600 से ज्यादा शब्द हैं। आज भी nihang sikh उसी भाषा का इस्तेमाल करते हैं। nihang sikh अपने धर्म के लिए हर समय समर्पित होते हैं और आम सिखों को मानवता का विशेष ध्यान रखने को प्रेरित करते रहते हैं। nihang सिखों के धर्म चिन्ह आम सिखों की अपेक्षा मजबूत और बड़े होते हैं। जन्म से लेकर जीवन के अंत तक जितने भी जीवन संस्कार होते हैं, सिख धर्म के अनुसार ये उनका प्रेम से निर्वहन करते हैं। अतीत में nihang सिखों ने अपने धर्म को बचाने के लिए कई लड़ाइयां लड़ी और अपना बलिदान दिया है, लेकिन उनकी यही बहादुरी उन्हें कट्टर भी बनाती है, जिसकी वजह से विवादों से उनका नाता रहता है। दूसरे सिखों से कैसे अलग है nihang? सिर्फ युद्ध के मैदान में लड़ना ही इनका काम नहीं होता। कुछ नियम कानून ऐसे हैं जिनसे nihang खुद को बांधे रखते हैं, उनकी अवहेलना नहीं की जा सकती। इनके कुछ खास नियम होते हैं, जैसे गुरबानी का पाठ करना और बाणे में रहना। रोज ये गुरबानी का पाठ तो करते ही हैं, साथ ही साथ औरों को भी इसके बारे में बताते चलते हैं। बाणे में रहने का मतलब होता है हमेशा अपना चोला और उसके साथ आने वाले सभी शस्त्र धारण करना, किसी मजबूर, गरीब या कमजोर पर हाथ न उठाना, उसकी रक्षा करना। कहते हैं कि राम जन्मभूमि की रक्षा के लिए गुरु गोविंद सिंह जी की nihang सेना से मुगलों की शाही सेना का भीषण युद्ध हुआ था, जिसमें मुगलों की सेना को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था। उस वक्त दिल्ली और आगरा पर औरंगजेब का शासन था। इस युद्ध में गुरु गोविंद सिंह जी की nihang सेना को चिमटाधारी साधुओं का साथ मिला था। कहते हैं मुगलों की शाही सेना के हमले की खबर जैसे ही चिमटाधारी साधु बाबा वैष्णव दास को लगी तो उन्होंने गुरु गोविंद सिंह जी से मदद मांगी और गुरु गोविंद सिंह जी ने तुरंत ही अपनी सेना भेज दी थी। इस युद्ध में पराजय के बाद सिखों और साधुओं के पराक्रम से औरंगजेब बहुत ही हैरान और क्रोधित हो गया था। ऐसी ही एक जबरदस्त भूमिका निहंगों ने महाराजा रणजीत सिंह के राज्य विस्तार में निभाई थी। nihang लड़ाकों की मदद से सरकार खालसा ने पंजाब में अफगान प्रभाव को खत्म किया। कहा जाता है कि महाराजा रणजीत सिंह का राज कायम करने के लिए निहंगों ने 1818 में अफगान की सेनाओं पर हमला बोल दिया और जीत हासिल की।
इसके बाद 30 अप्रैल 1837 को अफगान शासक मोहम्मद खान की फौज और निहंगों की फौज के बीच युद्ध हुआ, जिसमें निहंगों की जीत हुई थी। गुरु गोविंद सिंह ने विनोद जी को नगाड़ा, निशान साहिब, शस्त्र और 20 सिखों का जत्था देकर नांदेड़ से पंजाब रवाना किया था। वो निशान साहिब और नगाड़ा बुढ़ा दल के पास आज भी मौजूद है। आपको बता दें कि निहंगों में भी दो समूह होते हैं, एक जो ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, दूसरा जो गृहस्थ होते हैं। जो गृहस्थ nihang होते हैं उनकी पत्नियां भी वही वेश धारण करती हैं, बच्चे भी, और सभी समूह के साथ ही चलते हैं, एक जगह टिक कर नहीं रहते। इसके अलावा भी कुछ खास बातें हैं nihang सिखों की जो पढ़ने को मिलती हैं, जैसे ये छोटे-छोटे समूह में घूमते रहते हैं। सिख गुरुओं के जीवन से जुड़ी महत्वपूर्ण घटनाएं जहां-जहां घटी थीं वहां का चक्कर लगाते हैं। जैसे माघी के दिन यानी 14 या 15 जनवरी को ये मुक्तसर साहिब जाते हैं, जहां गुरु गोविंद सिंह ने 40 मुक्ते को आशीर्वाद दिया था। ये वो 40 सिख थे जो पहले गुरु को छोड़कर चले गए थे। बाद में माता भाग कौर के ललकारने पर शर्मिंदा हुए और गुरु के लिए अपनी जान दे दी। इसके बाद आनंदपुर साहिब में होली खेलने जाते हैं, जिसे होला मोहल्ला कहा जाता है। इसी तरह इनके जत्थे बाकी जगहों पर जाते हैं। निहंगों के कुछ समूह सुखा या शहीदी वेग का सेवन करते हैं। ये नाम भांग को दिया गया है। सिख समुदाय के ही कुछ दूसरे धड़ इसके खिलाफ भी है। अक्सर इस बात को लेकर इनमें मतभेद भी होता है। nihang सिखों के समूह एक समय देश के सबसे खतरनाक सैन्य शक्तियों में से एक माने जाते थे। आज भी इनका बाणा इन्हें बाकियों से अलग खड़ा करता है, लेकिन आज अधिकतर ये घूम घूम कर गुरबानी का पाठ करते हुए ही मिलते हैं। दोस्तों, करीब 400 साल पहले की बात है। मुगल बादशाह जहांगीर ने हरगोविंद सिंह को ग्वालियर के किले में कैद कर रखा था। जब वे रिहा हुए तो उन्हें लेने के लिए बुढ़ा सिंह अमृतसर से ग्वालियर रवाना हुए। बुढ़ा सिंह सिखों के पहले गुरु से लेकर छठे गुरु तक के सेवक रहे थे। रास्ते में बुढ़ा सिंह के साथ 30,000 से ज्यादा सिख चल दिए। जब वे गुरु हरगोबिंद सिंह से मिले तो गुरु ने उन्हें वरदान दिया कि भविष्य में आपके नाम से दल चलेगा। इसके बाद उनके नाम पर शिरोमणि अकाली बुढ़ा दल के रूप में सिख फौज की नींव रखी गई और उनका कहना था कि nihang राजा भी होंगे और योगी भी, इसीलिए ये राज की तरह शस्त्र रखते हैं और चोगा यानी पहनावा योगियों की तरह। इन्हें गुरु की लाडली फौज का दर्जा दिया गया। तो दोस्तों, ये थी nihang की कहानी। इस वीडियो में हमने nihang के इतिहास और कल्चर को समझाया। वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन जरूर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।
nihang singh ਗੁਰੂ ਦੀ ਲਾਡਲੀ ਫੌਜ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ, nihang ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਬਾਣਾ, nihang ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਸਟਾਈਲ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣ ਅੱਜ, ਕਿਉਂਕਿ nihang singh ਜਿੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ। ਆਹ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਵੇ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ, ਆਪਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇਖੀ ਹੈ ਪੂਰੀ nihang ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ, ਮੁਗਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਟੱਕਰਾਂ ਲਈਆਂ, ਮੁਗਲਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਮੁਗਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੱਖਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਫੌਜ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਡਰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਖਤਮ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਉਹ nihang singh ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂਗਾ। ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਫਿਰ ਸਿਸਟਮ ਬੜਾ ਵਧੀਆ, ਬਾਣਾ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ। ਆ ਮੌਜੂਦਾ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਦੱਸੋ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਦੱਸੋ ਜ਼ਰਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਮੌਜੂਦਾ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂਗਾ, ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂਗਾ, ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂਗਾ ਹੁੰਦਾ। ਅਗਰ ਇਹੋ ਹੀ ਸਿਸਟਮ, ਇਹੋ ਹੀ ਇਨਸਾਫ nihang singh ਦੇਣ ਲੱਗ ਪੈਣ, ਜਾਂ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਣ, ਜਾਂ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲੇ, ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲੇਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਦੱਸੋ ਅਮਨ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਸਕੂਨ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ? ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਦੌਰ ਵੀ ਦੇਖੋ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ nihang singh ਸੀਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ, ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਫੈਸਲੇ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਫੈਸਲੇ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਣ ਤੇ ਉੱਥੇ ਅਮਨ ਨਹੀਂ ਗਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਉੱਥੇ ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵਾ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਦੱਸੋ ਜ਼ਰਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਬਾਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਸੋਚ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਦੱਸਿਓ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਾ ਵੀ nihang singh ਸੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ nihang singh, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੱਸਿਓ ਜ਼ਰਾ। ਆਪਾਂ ਚਲੋ ਉਹ ਪਿਛਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡੋ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ, ਪਿਛਲੇ ਦੋ ਦਿਨ ਛੱਡੋ, ਆ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ amritpal singh, amritpal singh ਆਇਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਿਹੰਗ singh ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਹੈ। ਤੇ amritpal singh ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕੋਈ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਈ ਹੈ? ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਦੱਸੋ ਜ਼ਰਾ। ਜਿਉਂ ਹੀ ਉਹ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਫੇਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ। ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਣ ਡਈ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖੀਏ, ਜੋ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ amritpal singh ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀਆਂ ਫੌਜ ਹੈ, ਉਹੀ nihang singh ਰਹੇ ਹੈ, ਹੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਰਿਹਾ ਹੋਇਆ amritpal singh ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਤੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਉਂ ਹੀ amritpal singh ਗਿਆ ਵੈ, ਠੱਪ ਕੀਤਾ ਵੈ, ਸਾਈਡ ਤੇ ਕੀਤਾ ਵੈ, ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ। ਇਹ ਹੈ nihang singh. ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਵਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵਧੀਆ ਵਾ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਆਏਗਾ, ਅਮਨ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਸਕੂਨ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਹਾਂ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਮੈਂ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ, ਹਿਸਟਰੀ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਸੀਗੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਕੇ ਇੱਕ ਜੋਸ਼, ਇੱਕ ਜਜ਼ਬਾ, ਇੱਕ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਿਆ ਵਾ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਜੋ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੁਸਲਮਾਨੀਅਤ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਸੀ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ। ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਰਾਏ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ comment ਬਾਕਸ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੱਸੋ।